हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं आपका मैथ्स एजुकेटर अक्षय अग्रवाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल लर्न एंड फन पर। बच्चों, आज आप लोग के लिए 11th क्लास में जो बच्चे 10th से 11th में आए हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। Dummy school versus regular school. Already YouTube पर ऐसे बहुत सारे टीचर्स हैं, एजुकेटर्स हैं जिन्होंने आपको इसके बारे में ऑलरेडी बता रखा है, तो मैं वापस उन चीजों को रिपीट नहीं करने वाला, लेकिन एक बड़े भाई के नाते कुछ सिंपल सजेशन है यार, कुछ मेरा पिछले 10 साल का 12 साल का एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैंने अपना 11th और 12th आज से 10 साल एक पहले किया था, तो शायद वो एक्सपीरियंस आप लोग के लिए काम में आ जाए, इसलिए इस वीडियो को देख लेना। और एक छोटी सी हेल्प आप लोग की चाहिए, क्योंकि ये जो आज मैं कुछ बातें बताने वाला हूं इसमें आपके जो कुछ दोस्त हैं या बाकी लोग हैं जो उसी एरिया में बिलोंग करते हैं जिसमें आप लोग खुद बिलोंग करते हैं, उनको शायद इसकी बहुत जरूरत पड़े इन चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन की, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर से लिख करके बता देना ताकि जो भी चीजें हैं वो उन तक भी पहुंच जाए। तो सबसे पहले समझ लेते हैं बच्चों, dummy school versus regular school. देखने में हमें लगता है कि dummy school एक ऐसा स्कूल है जिसमें बच्चे नहीं होते हैं, जिसमें चेयर्स खाली पड़ी रहती हैं, लेकिन regular school वो है जो रेगुलरली जिसमें आप लोग 10th क्लास तक पढ़ते हुए आए, जिसमें आपकी पूरा का पूरा सीबीएसई करिकुलम फॉलो किया जाता है। जबकि ऐसा नहीं है। dummy school का मतलब ये नहीं कि वहां पर बच्चे नहीं होते हैं, वहां पर भी बच्चे होते हैं। मैं अब आपको एक सिंपल सी बात बताता हूं। एक्चुअल में बच्चों, ये जो आपका <clears throat> dummy school वाला फंडा है, इसका मतलब क्या होता है, ये कुछ वो स्कूल होते हैं जिनमें आपको कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता रिगार्डिंग अटेंडेंस, कि आप लोग स्कूल रेगुलर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। 75% का जो क्राइटेरिया है वो यहां पर सेल्फ से हैंडल किया जाता है, ठीक है। आपके जो प्रैक्टिकल्स हैं उसमें जो आपके मार्क्स हैं वो सब चीजें स्कूल की तरफ से, यानी कि जिन भी चीजों में स्कूल की प्रायोरिटी होती है वो सब चीजें स्कूल से मैनेज की जाती हैं। ये मत समझना कि सीबीएसई बोर्ड्स के पेपर भी स्कूल में हैंडल करेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो सब कुछ बच्चों आपको ही करना होता है, बस स्कूल की तरफ से अटेंडेंस और प्रैक्टिकल्स वाला जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कंप्लीटली ले ली जाती है। अब कैसे बच्चों को dummy school बिल्कुल भी ज्वाइन नहीं करना चाहिए, एक सिंपल सी बात, अगर आप सिंपल इलेवेंथ ट्वेल्थ करना चाहते हैं और उसके बाद एक नॉर्मल कॉलेज में जाकर के अपनी पढ़ाई करना चाहते हैं, ठीक है, बहुत सारे बच्चे ऐसा चॉइस करते हैं, तो आपको dummy school बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करना है। सिर्फ उन बच्चों को प्रेफर करना है जिनके आसपास में, जिनके एरिया में ऐसे कोई स्कूल नहीं है जो आपको सिर्फ बोर्ड्स के अलावा भी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है लाइक जेई, नीट या फिर एनडीए या फिर many competitive exam for CA foundation, commerce वाले बच्चों के लिए, अगर वो ऐसे चीजों की फैसिलिटी आपको नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं और आपका टारगेट है कि आपको इन, इन एग्जाम्स को क्रैक करना है, फोड़ना है, ऐसे बच्चों को dummy school प्रेफर कर सकते हैं। वो भी तब जब आप कहीं दूसरे कोचिंग इंस्टीट्यूट पे बैठ करके आप अच्छे तरीके से आप अपनी इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन लेजिट होकर के कर रहे हैं, तब तो आप बच्चों dummy school प्रेफर कर सकते हैं।
इफ इन केस आपने ऑनलाइन कोई कोर्स ले रखा है, डिस्टेंस लर्निंग से आप पढ़ाई कर रहे हैं, तब आपको dummy school नहीं जाना, क्योंकि उस केस में आपके साथ में बड़ी ट्रेजेडी हो जाएगी यार। ऑनलाइन पढ़ना जहां पर डायरेक्ट टीचर से आपका इंटरेक्शन नहीं होगा, प्लस स्कूल्स में आप बिल्कुल कट गए तो सोशल एनवायरनमेंट से पूरी तरह कट जाओगे। तो जो बच्चे हमारे ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, ऑनलाइन वालों को बिल्कुल भी नहीं ज्वाइन करना, डिस्टेंस लर्निंग वालों को, ये सिर्फ और सिर्फ उनको करना है dummy school जो किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, ठीक है जी, जो किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं और जेई एग्जाम या फिर नीट एग्जाम या फिर जो कॉमर्स वाले बच्चे हैं वो आपका सीए फाउंडेशन की तैयारी साथ के साथ कर रहे हैं, ऐसे बच्चों को इसको ज्वाइन करना है। ऑनलाइन वाले बच्चों को dummy school बिल्कुल भी ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है, इससे आपका बहुत ज्यादा नुकसान होगा, बिल्कुल एनवायरनमेंट से कट जाएंगे। अब बात कर लेते हैं बच्चों कुछ रेगुलर स्कूल्स की। Regular school दो टाइप की कैटेगरी में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक regular school वो है जो कंप्लीटली सीबीएसई करिकुलम के अकॉर्डिंग आपको सिर्फ और सिर्फ बोर्ड्स की ही पढ़ाई करवाता है, उसको कॉम्पिटिटिव एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है कि आप जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, उससे कोई लेना देना नहीं होता। लेकिन इस स्कूल में अगर आप एडमिशन लेते हो तो 75% का क्राइटेरिया है कि अटेंडेंस होनी चाहिए, प्रैक्टिकल लैब में आपकी प्रेजेंट इंपॉर्टेंट है कि प्रैक्टिकल्स आपने किए नहीं किए, उसके बेसिस पर सब प्रॉब्लम आती है। तो ये सारी चीजें अगर आपको है तब तो आपको यहां पर सोच के चलना है कि regular school में जाना है या नहीं जाना। ये एक कैटेगरी का regular school होता है जिसमें मैं पढ़ रहा था, वहां पर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात नहीं की जाती थी। लेकिन उसी के अपोजिट में बच्चों कुछ ऐसे स्कूल्स होते हैं जो आपको बोर्ड्स के साथ साथ बोर्ड्स के साथ साथ जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनकी भी प्रिपरेशन अंदर पे उनके खुद के टीचर्स होते हैं जो खुद बड़ी बड़ी कोचिंग्स में होते हैं, जो आपको लेजिट होकर के प्रिपरेशन करवाते हैं। तो ऐसे स्कूल्स में आप regular school में पढ़ सकते हैं। लेकिन ये डिपेंड करता है क्या ये स्कूल आपके आसपास में जहां पर आप पढ़ रहे हो वहां पर एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। अगर नहीं करता है तब तो ये ऑप्शन कट गया, तब सिर्फ तुम्हारे पास यही बचा कि बोर्ड्स की तैयारी और अटेंडेंस वाला। उस केस में अगर आपने जेई और नीट का टारगेट किया है तो डेफिनेट सी बात है बेटा कि जेई और नीट का जो सिलेबस है और जो बोर्ड्स का सिलेबस है उसमें जस्ट डबल का डिफरेंस है। बिल्कुल सही बात है, डबल का डिफरेंस है। और आपको लगेगा कि हम दोनों चीजें एक साथ मैनेज कर पाएंगे, लेकिन उसमें बहुत सारा टाइम आपको वो गैप फिल करने में आपका चला जाएगा और डबल डबल मेहनत आपकी पड़ेगी। तो उस केस में आप regular school ऐसे केस में अवॉइड करके dummy school पर अपना रुख कर सकते हैं। बट आपको किसी इंस्टीट्यूट में रह करके पढ़ाई करनी होनी चाहिए ताकि आपको एक सोशल एनवायरनमेंट से आप नहीं कटो। ये तो सबसे सिंपल सी बात है कि आपको क्या चूज करना है। अब एक सिंपल सा मेरा आपसे मैसेज है, आप जिस एरिया में बिलोंग करते हो, हो सकता है कि आपको पता हो कि कौन से ऐसे Regular School हैं जो बोर्ड्स के साथ साथ जेई और नीट की तैयारी करवाते हैं, तो आप अपने उन स्कूल्स के नाम नीचे पर कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं ताकि बच्चे उनसे जाकर के अपने एडमिशन या आगे की प्रोसेस कर सके। ये आप हेल्प कर सकते हैं उनकी। और कोई बच्चा ऐसा फील करता हो जो एक्सपीरियंस हो, जिसको मालूम है कि भाई उसका नुकसान हुआ इसकी वजह से, रेगुलर जाने की वजह से, वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकता है। और dummy school वाले बच्चे भी जिन्होंने ऑलरेडी dummy school से पढ़ाई करी है, जो पास आउट हो चुके हैं, वो भी अपना एक्सपीरियंस यहां पर शेयर कर सकते हैं ताकि जो बच्चे dummy school प्रेफर करने की सोच रहे हैं वो भी थोड़ा सा उनको फायदा हो जाए। एक सिंपल सा है, अगर आप ऐसा करते हैं तो उससे शायद बाकी लोगों को समझने में, चीजों को चूज करने में हेल्प मिलेगी। बाकी अब एक तीसरी बात ये रह जाती है कि बहुत सारे बच्चे गलती क्या करते हैं, वो डिसाइड कर लेते हैं यार मुझे प्रिपरेशन करनी है और dummy school में एडमिशन ले लेते हैं। उसके बाद जाकर के आप कोचिंग्स में या जो भी चीज़ है वहां पर भी अपना फोकस नहीं दे रहे होते, वहां पर भी आपको लग रहा होता है यार मेरा मन नहीं लग रहा, ही नहीं लग रहा। ऐसी अगर आपके मन में कंफ्यूजन है तब तो आप बिल्कुल भी dummy school मत ज्वाइन करना, ठीक है। आप Regular School में पढ़ाई करो, प्रॉपर सोशल एनवायरनमेंट मिलेगा, आपका स्ट्रक्चर सीबीएसई का फॉलो किया जाएगा और आप अच्छे मार्क्स बोर्ड्स में तो लेकर के आ ही सकते हैं। लेकिन पूरी क्लैरिटी के साथ में स्कूल्स का सिलेक्शन करना, अगर आपने यहां पर गलती कर दी तो दो साल तुम्हारे फंस गए, फिर बीच में आपको इधर का उधर स्विच करने में आपको भी इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम आएगी और सबको आएगी। तो बस एक सिंपल सा छोटा सा मैसेज था जो मैं आप तक कन्वे करना चाह रहा था। I hope आपको मेरी बात समझ में आई हो और कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, मैं हमेशा हूं आपकी हर तरीके की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care to all of you, thank you so much to everyone.